दर्शकों, देश में एक अलग तरह की जंग छिड़ गई है, वो भी भगवान राम के नाम पर। विपक्ष के नेता कहते हैं कि राम को BJP ने हाईजैक कर लिया है। जहां BJP राम काज करीबे को आतुर है, तो वहीं विपक्ष राम काज में लगातार एजेंडे में खलल करने की कोशिश कर रहे हैं। रामलला की प्राण प्रतिष्ठा को लेकर जहां एक तरफ BJP की सरकार अयोध्या को सजाने में लगी है, तो वहीं दूसरी तरफ विपक्ष के नेता Ram Mandir प्राण प्रतिष्ठा में शामिल होने के लिए या तो मना कर रहे हैं या आनाकानी कर रहे हैं। लेकिन सबके बीच Congress के बड़े नेता का अजीब बयान सामने आया। ऐसा लग रहा है जैसे Ram Mandir के उद्घाटन से Congress खुश नहीं है और Congress को डर है कि BJP इस बार भी 2024 में बड़ी जीत दर्ज कर सकती है। राम के नाम पर Congress को मिर्ची लग रही है, लेकिन जब Congress सत्ता में थी तब उस वक्त के प्रधानमंत्री कहते थे कि इस देश के संसाधनों पर पहला हक अल्पसंख्यकों का है। Congress के नेता रहे कपिल सिब्बल Ram Mandir के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट पहुंच जाते हैं, लेकिन अब जब देश मर्यादा पुरुषोत्तम प्रभु श्री राम के स्वागत के लिए तैयार है, जब Congress के नेता बेचैन हो रहे हैं, देश के लोग Ram Mandir के लिए क्यों इतना उत्सुक हैं? क्या है खबर, बताते हैं आपको इस रिपोर्ट में। 22 जनवरी को अयोध्या में Ram Mandir के उद्घाटन की तैयारियां चल रही हैं। सत्तारूढ़ भारतीय जनता पार्टी, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ यानी आरएसएस और उससे जुड़े संगठन इसकी तैयारी में जुटे हैं। मंदिर के गर्भगृह में भगवान राम की मूर्ति स्थापित करने के लिए PM Modi को आमंत्रित किया गया है। इस बीच इंडियन ओवरसीज Congress के चेयरमैन Sam Pitroda ने ये कहा है कि उन्हें ये बात परेशान करती है कि देश की आज की राजनीति में Ram Mandir और दीप जलाना राष्ट्रीय मुद्दा है। उन्होंने न्यूज एजेंसी को दिए गए एक इंटरव्यू में कहा कि 2024 का चुनाव देश की नियति तय करने जा रहा है। ये तय करेगा कि भारत भविष्य में क्या रास्ता अपनाएगा और मैं इसे लेकर चिंतित हूं। Rahul Gandhi के करीबी नेता Sam Pitroda ने कहा कि मैं इसके बारे में चिंतित हूं क्योंकि धर्म को बहुत ज्यादा महत्व दिया जाता है। मैं देख रहा हूं कि लोकतंत्र को कमजोर किया जा रहा है। ये मुझे परेशान करता है कि हर कोई सोचता है कि देश में सब कुछ प्रधानमंत्री के कारण हो रहा है। हमें इस बात के संकेत मिल रहे हैं कि हम गलत दिशा में हैं। पूरा देश Ram Mandir और राम जन्मभूमि दिया जलाओ पर अटका हुआ है। ये मुझे परेशान करता है। Sam Pitroda ने आगे कहा कि मेरे लिए धर्म एक बहुत ही व्यक्तिगत चीज़ है। राष्ट्रीय मुद्दे शिक्षा, रोजगार, विकास, अर्थव्यवस्था, मुद्रास्फीति, इसके अलावा स्वास्थ्य, पर्यावरण और प्रदूषण, ये अहम मुद्दे हैं, लेकिन इनके बारे में कोई चर्चा करता ही नहीं। Congress नेता ने कहा, इजराइल या पाकिस्तान जैसे धर्म पर आधारित राष्ट्र अमेरिका जैसे लोकतंत्र, स्वतंत्रता और मानवाधिकारों पर बने देशों से बहुत अलग हैं। भारत जोड़ो यात्रा के बाद Rahul Gandhi की छवि बदलने पर बोलते हुए Sam Pitroda ने कहा कि Rahul Gandhi को समझना मुश्किल है क्योंकि भारत में एक राजनेता होने का मतलब झूठ बोलना है और चालाकी करना है। उन्होंने कहा, Rahul Gandhi राजनीतिक डीएनए वाले एक युवा और शिक्षित नेता हैं। वो बहुत बुद्धिमान है, लेकिन भारत में एक राजनेता को तब अच्छा माना जाता है जब वो जोड़ तोड़ करता है। भारत में एक ईमानदार राजनेता को भोला माना जाता है। तो देखा आपने कैसे Ram Mandir के उद्घाटन से Congress के नेता को मिर्ची लग रही है।
लोकसभा चुनाव 2024 से पहले विपक्ष के लिए लगातार बुरी खबरें आ रही हैं, क्योंकि देश के लोग एक बार फिर से BJP को केंद्र की सत्ता सौंप कर अगले 5 सालों के लिए PM Modi को ही प्रधानमंत्री देखना चाहते हैं। ऐसे में लोग PM Modi के साथ जुड़ते जा रहे हैं और विपक्षी नेता PM Modi के आसपास भी नहीं दिख रहे। वहीं Congress नेता Rahul Gandhi तो दूर दूर तक PM Modi के सामने नहीं टिक पा रहे हैं। दोस्तों, विपक्ष लगातार कह रहा है कि PM Modi की लोकप्रियता घटती जा रही है, लेकिन ऐसा लग रहा है कि विपक्ष सच से बहुत दूर है, क्योंकि विपक्ष सोच भी नहीं सकता उससे भी कहीं ज्यादा अधिक बढ़ चुकी है पीएम की लोकप्रियता। धरातल पर तो PM Modi की लोकप्रियता लगातार बढ़ ही रही है, तो वहीं दूसरी तरफ डिजिटल प्लेटफॉर्म पर भी लगातार वो लोकप्रिय होते जा रहे हैं। PM Modi में लोकप्रियता के मामले में फिर से विश्व भर के नेताओं को पछाड़ दिया है। इस बार तो पीएम ने लोकप्रियता के सारे पैमाने हिला कर रख दिए हैं। विदेश से लेकर देश के भीतर तक कोई भी नेता लोकप्रियता के मामले में PM Modi के आसपास भी नहीं है। प्रधानमंत्री Narendra Modi के निजी यूट्यूब चैनल पर सब्सक्राइबर की संख्या 2 करोड़ को पार कर गई है। इसके साथ ही ये गौरव हासिल करने वाले Modi विश्व के एकमात्र नेता बन गए हैं। इस मामले में विश्व के अन्य समकालीन नेता उनसे बहुत पीछे हैं। अधिकारियों ने कहा कि Modi के चैनल पर पोस्ट किए गए वीडियो को 4.5 अरब से ज्यादा बार देखा जा चुका है। वहीं ब्राजील के पूर्व राष्ट्रपति जायर बोल्सोनारो करीब 64 लाख सब्सक्राइबर्स के साथ दूसरे स्थान पर हैं। चैनल पर वीडियो देखे जाने के मामले में यूक्रेन के राष्ट्रपति वोलोदिमीर ज़ेलेंस्की PM Modi के बाद दूसरे स्थान पर है। ज़ेलेंस्की के चैनल पर 22.4 करोड़ बार वीडियो देखा गया है। PM Modi के मुकाबले ये आंकड़ा बहुत कम है। वहीं अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडेन के 7.89 लाख और तुर्की के राष्ट्रपति रजब तैयब एर्दोआन के 3.16 लाख सब्सक्राइबर्स हैं। PM Modi से जुड़े यूट्यूब चैनल योग विद Modi के भी 73,000 से ज्यादा सब्सक्राइबर हैं। तो वहीं दूसरे भारतीय नेताओं में Congress के नेता Rahul Gandhi के चैनल के 35 लाख से ज्यादा सब्सक्राइबर हैं। मतलब PM Modi के यूट्यूब चैनल पर 2 करोड़ सब्सक्राइबर हैं, तो वहीं Rahul Gandhi के यूट्यूब चैनल के 35 लाख से ज्यादा सब्सक्राइबर हैं। ऐसे में Congress के समर्थक तो Rahul Gandhi को पीएम देखना चाहते हैं, उन्हें देखना चाहते हैं कि Rahul Gandhi PM Modi से काफी पीछे हैं। दोस्तों, जहां PM Modi के चाहने वालों की संख्या 2 करोड़ पहुंच गई है, तो वहीं Rahul Gandhi PM Modi को टक्कर देने की नाकाम कोशिश करते हैं। उनके खुद के यूट्यूब चैनल पर 3.51 मिलियन सब्सक्राइबर्स ही हैं। तो सोचिए ना, चुनाव के मैदान में और ना ही डिजिटल प्लेटफॉर्म पर PM Modi के आसपास भी कोई नहीं। देश के लोग प्रधानमंत्री के साथ लगातार जुड़ते जा रहे हैं। 9.5 साल प्रधानमंत्री रहने के बाद भी लोग PM Modi के साथ जुड़ते हैं। PM Modi की नीतियों की वजह से ही लोग Modi को फिर से पीएम देखना चाहते हैं। आपको बता दें कि PM Modi ने 2007 में अपना यूट्यूब चैनल शुरू किया था, जब वो गुजरात के मुख्यमंत्री थे और उन्हें सार्वजनिक संचार में सोशल मीडिया की क्षमता को समझने में भारतीय राजनीति में अग्रणी माना जाता है। इसके उपयोग से अधिक से अधिक सफलता हासिल करने का भी उन्हें श्रेय दिया जाता है।
लोकसभा चुनाव 2024 के मुहाने पर खड़ा है देश। हर दल या तो नया गठबंधन बना रहा है या किसी गठबंधन का हिस्सा बन रहा है। सभी दलों की सोच है कि वो किसी न किसी तरह से सत्ता के शीर्ष तक पहुंच जाएं। लोकसभा चुनाव 2024 दो गठबंधनों के बीच होता दिख रहा है। इस बार का पूरा का पूरा चुनाव इंडी बनाम एनडीए हो गया है। जहां एक तरफ BJP है जिसके राजनीतिक कौशल के आगे विपक्ष तत्काल लाचार दिख रहा है, तो वहीं दूसरी तरफ एनडीए जिसके पास अमित शाह जैसा राजनीतिक चाणक्य है, जेपी नड्डा जैसा नेता है जो राजनीतिक समीकरण साधने में निपुण है, तो वहीं PM Modi जैसा नेता है जिनकी राजनीतिक गारंटी पर देश को भरोसा है। विपक्ष की डाल डाल वाली राजनीति को BJP अपनी पात पात वाली राजनीति से काट रही है और अब एक बार फिर से BJP 2024 में भगवा परचम लहराने वाली है और विपक्ष का राजनीतिक वनवास जारी रहने वाला है। दरअसल लोकसभा चुनाव को लेकर आ रहे सर्वे के मुताबिक एक बार फिर 2024 में Modi Sarkar की वापसी तय मानी जा रही है। इस बीच देश का मूड भांपने के लिए सी वोटर ने भी एबीपी न्यूज के लिए एक ओपिनियन पोल किया है और इस ओपिनियन पोल में एनडीए को स्पष्ट बहुमत मिलता नजर आ रहा है। पोल के मुताबिक एनडीए को 295 से 335 सीटें मिल सकती हैं, जबकि इंडी गठबंधन को 165 से 205 सीटें मिलने की उम्मीद है। वहीं अन्य के खाते में 35 से 56 सीटें गिर सकती हैं। अगर बात की जाए वोट प्रतिशत की तो एनडीए को 42%, India Alliance को 38% और अन्य को 20% वोट मिल सकते हैं। उत्तर भारत में लोकसभा की सबसे ज्यादा सीटें हैं। यहाँ कुल 180 सीटें हैं जिस पर एनडीए और इंडी गठबंधन दोनों की नजर है। ओपिनियन पोल के मुताबिक उत्तर भारत की 180 सीटों में से एनडीए को 150 से 160 सीटें मिल सकती हैं। यहाँ India Alliance को महज 20 से 30 सीटें मिलने की उम्मीद है, जबकि अन्य के खाते में 0 से 5 सीटें आती दिख रही हैं। वोट प्रतिशत की बात की जाए तो उत्तर भारत में एनडीए को 50% वोट, India Alliance को 36% और अन्य दलों को 14% वोट मिल सकते हैं। वहीं दक्षिण भारतीय राज्यों तमिलनाडु, केरल, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, कर्नाटक, लक्षद्वीप, पुडुचेरी और अंडमान निकोबार में लोकसभा की 132 सीटें हैं। ओपिनियन पोल के अनुसार यहां एनडीए के खाते में 20 से 30 सीटें जा सकती हैं। वहीं विपक्षी गठबंधन इंडी 70 से 80 सीटें मिल सकती हैं। इसके अलावा अन्य को 25 में से 35 सीटें मिलने की उम्मीद है। दक्षिण भारत में एनडीए को महज 19% वोट मिलने की उम्मीद है, जबकि इंडी को गठबंधन 40% और अन्य को 41% लोग मत मिल सकता है। वहीं पश्चिम भारत में लोकसभा की कुल 78 सीटें हैं। इस क्षेत्र में महाराष्ट्र, गोवा, गुजरात, दादर और नागर हवेली, इसके अलावा दमन दीव जैसे राज्य और केंद्र शासित प्रदेश हैं, जहां एनडीए को 46% वोट मिल सकते हैं, जबकि इंडी गठबंधन 37% और अन्य दलों को 17% मत मिलने की उम्मीद है। सीटों की बात करें तो पश्चिम भारत में एनडीए को 45 से 55 सीटें मिलने का अनुमान है। वहीं India Alliance 25 से 35 सीटें जीत सकती है, जबकि अन्य के खाते में 0 से 5 सीटें जा सकती हैं।
अगर बात पूर्वी भारत की की जाए तो यहाँ लोकसभा की 153 सीटें हैं। ओपिनियन पोल में यहाँ एनडीए को 80 से 90 सीटें मिल सकती हैं, जबकि इंडी गठबंधन को 50 से 60 सीटें मिलने की उम्मीद है। वहीं अन्य दलों को 10 से 20 सीटें मिलने की उम्मीद है। यहाँ एनडीए को 42% वोट मिल सकते हैं, जबकि India Alliance को 38% वोट मिलने की उम्मीद है। वहीं अन्य दल 20% मत हासिल कर सकता है। तो देखा आपने कैसे PM Modi अकेले ही एकजुट विपक्ष पर भारी पड़ रहे हैं। दोस्तों, इस देश में कुछ लोग राजनीति में सिर्फ परिवार को आगे ही बढ़ाने आते हैं और जैसे ही उन्हें लगने लगता है कि अब उनकी दाल नहीं गल रही तो लोगों के मन में डर पैदा करना शुरू कर देते हैं। यही हाल है कश्मीर के परिवारवादी नेताओं का, जिनकी वजह से बैराए बोराए घूम रहे हैं। कश्मीर से जैसे ही 370 हटा, इन दलों के मन में धुकधुकी होने लगी कि अब तो परिवार की रोटी दाल कैसे चलेगी। जिस नफरत और डर को बेचकर हम अपनी सत्ता की रोटी सेकते थे, वो तो PM Modi के इस फैसले ने खत्म ही कर दी। लेकिन दर्शकों, कहते हैं ना, चोर चोरी से जाए सीना जोरी से ना जाए। वही हाल है कश्मीर के नेता Farooq Abdullah साहब का। जब से PM Modi ने धारा 370 हटाई है, तब से उनकी राजनीतिक रोटी ठंडी पड़ गई है। कश्मीर के परिवारवादी दल के मुखिया Farooq Abdullah ने फिर से एक ऐसा बयान दिया जिसने देश के साथ ही कहीं न कहीं कश्मीर के लोगों का भी दिल दुखाया है। जम्मू कश्मीर के पूर्व मुख्यमंत्री और National Conference सांसद Farooq Abdullah ने एक बार फिर पाकिस्तान का राग आलाप दिया। उन्होंने भारत सरकार पर पड़ोसी मुल्क पाकिस्तान से बात करने की अपील की, साथ ही वे वार्ता में हो रही देरी को लेकर भी केंद्र पर सवाल उठाए। इस दौरान उन्होंने चेतावनी भी दे दी कि हमारा हाल भी गाजा जैसा हो जाएगा। अब्दुल्ला ने कहा, अटल बिहारी वाजपेयी जी ने कहा था कि दोस्त बदले जा सकते हैं लेकिन पड़ोसी नहीं बदले जा सकते। अगर हम हमारे पड़ोसियों के साथ दोस्ताना व्यवहार रखेंगे तो दोनों प्रगति करेंगे। PM Modi ने भी कहा था कि युद्ध अभी विकल्प नहीं है और मामला वार्ता के जरिए सुलझाया जा सकता है। उन्होंने आगे कहा कि वार्ता कहाँ है, नवाज शरीफ पाकिस्तान के प्रधानमंत्री बनने वाले हैं और वो कह रहे हैं कि हम भारत के साथ बातचीत के लिए तैयार हैं, लेकिन क्या कारण है कि हम बातचीत के लिए तैयार नहीं हैं? अगर हम वार्ता के जरिए समाधान नहीं निकालेंगे तो हमारा हाल भी गाजा और फिलिस्तीन जैसा होगा, जिस पर इजरायल बमबारी कर रहा है। खास बात यह है कि अब्दुल्ला की तरफ से बयान ऐसे समय पर आया है जब हाल ही में पुंछ में भारतीय सेना के 5 जवान शहीद हो गए थे। इसके अलावा बारामूला में रिटायर हो चुके पुलिस अधिकारी को मस्जिद के अंदर ही गोली मार दी गई थी। इतना ही नहीं, जवानों की तरफ से पूछताछ किए जाने के बाद 3 आम नागरिकों को भी मारा गया था। दोस्तों, अगर Farooq Abdullah को कश्मीर की इतनी ही टेंशन होती तो कश्मीर में शांति बहाल के रास्ते बताते, ना कि वहां के लोगों में डर का माहौल बनाते। Modi Sarkar पाकिस्तान को करारा जवाब दे रही है, लेकिन Farooq Abdullah पाकिस्तान का राग अलाप रहे हैं। Bureau report, OMH news.
और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं।